हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेवल इंडिया ओडियो बूप में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप पश्चम बंगाल के हिल स्टेशन इलाहबाद के बारे में जा सकते हैं। लावा यात्रा गाइड, लावा में 8 शीर श्रेटेद स्थान जहां हर यात्री को अवश्य जाना चाहिए। पश्चम बंगाल भारत के उनकुछ राजियो में से एक है जहां लगभग हर श्रेनी की सुन्दर द्रिश्य मिल सकते हैं। विस्मय कारी पहारों से लेकर मनमोहक पश्चम बंगाल में सब कुछ है। सभी स्थलों में से पश्चम बंगाल के पहार दुनिया भर में प्रसिध हैं। हाला कि दाजली जैसे हिल स्टेशन और कालिम पोंग वहां बेहद लोग प्रिय हैं। लेकिन यही बात चुपे हुई स्थलों पर लागू नहीं होती। पश्चम बंगाल में स्थित कुछ पहारी शहर बेहत खूबसूरत हैं लेकिन सुदूर स्थित होने की कारण बहुत से लोगों को इनके बारे में जादा जानकारी नहीं है। लावा एक कस्बे से अधिक एक बस्ती है। इस गाव की उचाए साथ हजार फीट से अधिक होने की कारण पूरा क्शेत्र काफी थंडा रहता है। लावा के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि वहां से राजसी माउंट कंचन जंधा को देखना काफी आसान है। यदि आप इतने भाग गिशाली हैं कि साफ मौसम के दोरान वहां मौजूद रह सकते हैं तो आप रात में भी शांदार पहारों को देख पाएंगे। ट्रेकिंग में हिस्सा लेने के लिए बड़ी संख्या में लोग लावा आते हैं। बहुत से लोग रिश्याप तक पैदल यात्रा करते हैं। यही एक और शांदार गाव हैं जो लावा से पांच किलोमीटर दूर स्थित है। लावा के बारे में उपरोक्त सभी तथ्यों के अलावा यह निवरा वैली नेशनल पात का भी घर है। यह पाक हिमालाई काले भालू और विभिन प्रकार के पौधू का घर है। इस ब्लॉग में हम आपको लावा में देखने लायक सर्वोत्तम स्थानों के बारे में विस् कलिमपोंग यहां तक कि सिलीगुडी से सड़क मार्ग से आ रहे हैं आपको कोई परेशानी नहीं होगी। यहां न केवल प्रचोर मात्रा में कारे हैं जिन्हें आप किराय पर ले सकते हैं बलकि पर्याप संख्या में सार्वजनिक बसे भी हैं जो आपको लावा तक में स्थित है यह गाउ से 104 किलोमीटर दूर स्थित है बागदोग्रा लावा से निकत्तम हवाय अड़ा है और लावा और बागदोग्रा के बीच की दूरी 118 किलोमीटर है लावा जाने के लिए आपको न्यूजल पाइगुरी या बागदोग्रा से परिवहन खोजने में क कोई कठिनाई नहीं होगी तो आएए अभी हम लावा के राजसी स्थलों का पता लगाएं लावा में कई मनमोहक खूब सुरत जगहे स्थित हैं चून की यह एक छोटा क्षेत्र है आप एक या दो दिन में निमनलीखित अधिकांच स्थानों को कवर करने में सक्षम होंगे प्रकृती व्याख्या केंद्र लावा भारक में सबसे प्रकृतिक रूप से सुन्दर स्थानों में से एक है और इसकी अधिकांच सुन्दर तशनकुधारी जंगलों की घणी वनस्पती से आती है नेचर इंटर्प्रिटेशन सेंटर में आपको इस ख्षेत्र के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस सुचना केंद्र का रख रखाव पश्चम बंगाल वन विभाग द्वारा किया जाता है वहाँ आपको उन जंगली जानवरों और पक्षियों के बारे में भी जानने को मिलेगा जो लावा में देखे जा सकते हैं प्राक्रितिक संग्रहाले के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि वहाँ उपलब्द कराए गए दियोरामा आपको लावा के भूगोल को और भी बहतर धन से समझने में मदद करेंगे आप सूचना केंद में पक्षियों, जानवरों और अन्य प्रानियों के मॉडल भी देखेंगे उक तथे के अलावा इस केंद में लावा मेली गई उत्रिश्ट तस्वीरों का एक बड़ा संग्रह है चून की यह साइट लावा जीट स्टेंड के ठीक बगल मिस्थित है, इसलिए इसे छोड़ना असंभव है लावा बस स्टेंड से नेचर इंटर्प्रेटेशन सेंटर की दूरी एक किलोमीटर समय, सुबह 8 बजे से दोपहर 12 बजे तक और दोपहर 1 बजे से शाम 4 बजे तक साइट गुरुवार को बंद रहती है पैडोंग, लावा और कलिमपोन के ठीक बीच में स्थित पैडोंग पश्चम बंगाल का एक और मंत्र मुप्ध कर देने वाला खूपसूरत हिल स्टेशन है वैसे तो आपके लिए यह बहतर होगा कि आप वहां कुछ दिन रुके लेकिन आप एक दिन में भी उसक्षेत्र का ब्रमन कर सकते हैं चून की यह शेत्रक 3970 फीट की उचाई पर स्थित है इसलिए आपको आसपास का सुंदर नजारा आसानी से देखने को मिल जाएगा पैडोंग न केवल अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए प्रसिध है बलकि इसका अतिहासिक में हत्व भी बहुत अधिक है इस शेहर ने 1865 में इंगलो भूटानी युद्ध देखा था उक्त युद्ध का एक मुख्य कारण ये था कि उस समय के दौरान पैडोंग प्राथम एक पारगमन केंद्र हुआ करता था जो भारत को लासा से जोड़ता था चून की पैडोंग में कई दर्शनी स्थल है इसलिए शेहर का ब्रमन करने में आपको पूरा दिन लग जाएगा पैडोंग में स्थित कुछ प्रमुक परियतल स्थल पैडोंग मार्ट, साइलेट वेली, रामाइटी व्यूपइंट और अन्य है लावा बस टैंड से पैडोंग की दूरी 21 किलोमीटर, नेउरा वैली नेशनल पार्क, 1986 में स्थापित, नेउरा वैली नेशनल पार्क भारत की सबसे पुराने वन्यजीव अभ्यारन्यों में से एक है इस पार्क तक पहुंचने के लिए आपको अपना ट्रेकिंग अभ्यान को लाखम गाव से शुरू करना होगा ये गाव लावा से 10 किलोमीटर दूर स्थित है भले ही अधिकांश लोग कर्थोर जलवायू पर इस्थितियों के कारण वन्यजीव अभ्यारन्य के अंद्रूनी हिस्से तक नहीं पहुंच पाते हैं लेकिन पाक का शुरुआती बिंदू भी काफी मनमोहक है कई साहसिक प्रेमी नेवरा वेली राष्ट्रिय उद्यान का पता लगाने के लिए लावा आते हैं वन्यजीव अभ्यारन्य की उचाए 10,600 फीट है और यही कारण है कि ये दुनिया की सबसे उचे राष्ट्रिय उद्यानों में से एक है अधिकांश लोग नेवरा घाटी के भुभाग के कारण इसके आंतरिक भागों में प्रवेश नहीं कर सकते हैं ये वन्यजीव अभ्यारन्य दुनिया की कुछ दुरलब जंगी जानवरों का घर है उनमें से कुछ है काला भालू, सांभर, गोराल, तेंदुआ, बाग, पैंगुलिन, मलायन, विशाल, गिलहरी, जंगी, सुअ और अन्य यदि आप नेवरा वैली राष्ट्रिय उद्यान देखने के लिए उत्साहित हैं तो आप लावा की चोड़ा फिरिक शेत्र पर विचार कर सकते हैं इस बिंदू से पार्क तक की यात्रा में आपको चार से पांच दिन लगेंगे अधिकान श्ट्रेकर्स इस थान का लाब उठाते हैं क्योंकि इसका इलाका तुलनात्मक रूप से बहतर है आप लावा में वन रेंजर के कार्याले से पार्क के प्रवेश के लिए पर्मिक प्राप्त कर सकते हैं लावा बस टैंड से नेवरा वैली नेशनल पार्क की दूरी 38 किलोमीटर समय, सुबर 6 बजे से शाम 6 बजे तक, नेयोरा वैली नेशनल पार्क मानसून के दौरान 3 महीने तक बंद रहता है लावा मर्थ, लावा मर्थ इस छोटे से गाव के मुख्या आकर्शनों में से एक है इस मर्थ की स्थापना 1987 में तीसरे कोंगत्रोल रिंद पोछे कर्मा लोद्रोल चो की संगे नेकी थी भले ही मर्थ का मूल नाम काग्यू थेकचिन लिंग मर्थ है, लेकिन लोक्रिय रूप से इसे लावा मर्थ के नाम से जाना जाता है चून की यह स्था लावा बस स्टैंड के ठीक बगल में स्थित है, इसलिए इसे न देखना लगभग असंभव है चून की यह स्मारक तिब्बती वास्तुकला से काफी प्रेरित है, इसलिए वहाँ विभिन प्रकार की प्रार्थनक अक्ष और बैठने की जगह स्थित है साइट के बारे में सबसे उलेकनिय चीजों में से एक इसके आसपास का द्रिश्य है चून की यह मर्ट सुरम्य कंचन जंगा परवत की प्रिश्ट भूमी पर स्थित है, इसलिए इसके आसपास का प्राकृतिक ग्रिश्य अद्भूत है आपको ये जानकर आश्चर्य होगा की इस धार्मिक केंड की यात्रा की शुरुआत में यहां कुछ ही भिक्षू थे अब 110 से अधिक भिक्षू वहां रहते हैं अगर आप वहां जाएंगे तो आपको वहां बैठने की जगह पर कुछ समय बिताना बहुत अच्छा लगेगा इसके अलावा, लावा के अधिकांश होटल मत के काफी करीच स्थित हैं और यही कारण है कि यह परियतकों के बीच और भी अधिक लोगप्रिया है लावा बस टैन से लावा मत की दूरी 500 मीटर समय सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक टिफिन दारा व्यू पॉइंट हर हिल स्टेशन पर एक पॉइंट होता है जहां से आपको पहारों का सबसे शांदार नजारा देखने को मिलता है लावा के लिए वह बिंदू टिफिन दारा व्यू पॉइंट है 7780 फीट की उचाई के साथ ये द्रिश्टिकोन आपको आसपास की पहारों का शांदार द्रिश्य प्रदान करने में असाधारन काम करता है हालांकि ये द्रिश्य बिंदू रिश्याप में स्थित है पहुचने के लिए आपको 2 किलोमीटर की चड़ाई चुरनी होगी आमतोर पर वहां पहुचने में लगभग 45 मिनट लगते हैं और लावा वापस लोटने में 35 मिनट लगते हैं न केवल माउंट कंचन जनगा बलकि आपको टिफिन दारा व्यू पॉइंट से सिक्किन के नीले पहाड और जेले पला और नाथुला पास भी काफी सपश्ट रूप से देखने को मिलेंगे लावा बस टैंड से टिफिन दारा व्यू पॉइंट की दूरी 2 किलोमीटर परिवर्तनिय जर्ना, 150 फीट की उजाई के साथ, चांगी जर्ना उत्तरी बंगाल के सबसे खूब सुरत स्थलों में से एक है उक तुजाई से जर्ने का गिर्ता पानी मोतियों की समान प्रतीत होता है जर्ने के बारे में सबसे दिल्चस्ट चीजों में से एक ये है कि वहां का पानी बिल्कुल साफ है चून की इलाके में कोई वायू प्रदूशन नहीं है, इसलिए क्षेत्र का पानी और परियावरन अच्छूता रहता है ये जर्ना इतना मनमोहक सुंदर है कि पश्चम बंगाल के अन्य परियतं स्थलों से भी लोग वहां आते हैं सिर्फ जर्ना ही नहीं, बल्कि इसके आसपास का जंगल भी काफी शांदार है यदि आप पक्षेयों को देखना पसंद करते हैं, तो ये जर्ना आपको वास्तव में खुश कर देगा वहां, आप दुरलब पक्षेयों की एक विस्तृत श्रिंखला को देखने के लिए परियाप्ख भाग्यशाली हो सकते हैं उनमें से कुछ है ग्रेट रीपी, वाइट कैप्ट वाटर रेडस्टार, ब्लू मिस्लिंग ट्रश, निल्टावा ब्लू फ्रंट रेडस्टार, वधिटर फ्लाइकेचर और अन्य वहाँ जाने से पहले आपको ये जान लेना चाहिए कि जरने तक पहुँचने के लिए आपको करीब 900 मीटर की ट्रेकिंग करनी होगी आपकी किराय की कार आपको उक्त स्थान तक छोड़ देगी लावा बस टैंड से चंजी वाटर फॉल की दूरी 10 किलोमीटर समय सुबह 6 बजे से शाम 5 बजे तक रिश्यप रिश्याप पिछले कुछ वर्षों में उत्तरी बंगाल में सबसे अधिक देखे जाने वाले पर्यतन स्थलों में से एक बन गया है लेकिन कुछ साल पहले भी यहां बहुत से लोग नहीं आते थे यह स्थल हिमालय की तलहटी में स्थित एक छोटा सा गाव है अब लोग कार किराय पर लेकर वहां जा सकते हैं और कार लेकर लावा और रिश्याप के बीच की दूरी 9 किलोमीटर है कई लोग उक्त मार्ग को पसंद नहीं करते वे रिश्याप के लिए ट्रैकिंग मार्ग का लाव उठाना पसंद करते हैं ट्रैकिंग मार्ग घने देवदार के जंगलों के बीच लावा मर्च से शुरू होता है यदि आप ट्रैकिंग मार्ग का उप्योग करते हैं तो आपको वहां पहुंचने में केवल 45 मिनट लगेंगे रिश्याप भारत की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक है गाव के हर कोने से आपको माउंट कंचन जंगा का शानदार नजारा देखने को मिलेगा आप वहां से भारत और तिबबत को जोडने वाले महत्वपून दर्रों को भी देख सकते हैं आप चाहे तो वहां रह भी सकते हैं अब रिश्याप में कुछ अच्छे होंस्टे और होटल स्थित हैं जो आपकी छुट्टियों को और भी अध्भूत बना देंगे लावा बस स्टेंड से रिश्याप की दूरी, 9 किलोमीटर कार द्वारा और 2 किलोमीटर ट्रेकिंग द्वारा लोले गाव हाला कि लोले गाव छुट्टिया बिताने के लिए एक बहतरी जगह हैं लेकिन कई लोग लावा की यात्रा के दोरान एक दर्शन ये स्थल के रूप में वहाँ जाना पसंद करते हैं लोले गाव लावा से 50 किलोमीटर दूर स्थित है और कार किराय पर लेकर आप एक दिन के भीतर गाव का भ्रमन कर सकेंगे ये गाव बेहत खूबसूरत है और घने जंगलों से घिरा हुआ है लोले गाव में करने के लिए कई चीजे हैं जो इस दुनिया में बेहत दुरलब है उदाहरन के लिए वहां की प्रसिद क्यानोपी वॉक एक ऐसी गतिविधी है जिसके बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा लोले गाव अपने सुन्दर दृष्य के लिए प्रसिद है एक साफ दिन पर आप पूरे कलिमपोंग शहर को काफी सपश्ट रूप से देख पाएंगे खास कर रात के समय तो नजारा और भी मनोरम हो जाता है वहां से आपको माउंट कंचन जनगा भी देखने को मिलेगा वहां पर कई रेस्तरा और होटल स्थित हैं आप वहां दोपहर का भोजन करके लोलेगाओं की अपनी यात्रा पूरी कर सकते हैं लावा बस टैंड से लोलेगाओं की दूरी 50 किलोमीटर पश्चिम बंगाल में लावा एक अद्बुत जगह है जब आप वहां पहली बार जाएंगे तो वाकई हैरान रह जाएंगे लावा का वातावरन और द्रिश्य आपको दूसरी दुनिया में ले जाएंगे लावा के पास कुछन्य चुपे हुए दर्शनी स्थल भी है जिनके बारे में आपको अधिक जानकारी तब मिलेगी जब आप वहां पहुँचेंगे लावा में रहना कोई समस्या नहीं होगी क्योंकि वहां विभिन प्रकार के उच्चक गुनवत्ता वाले और किफायती होटल स्थित है इस ब्लॉग में हमने जिन दर्शनी स्थलों का जिक्र किया है वे लावा की शान है गाव की खोच करते समय उपर बताए गए किसी भी स्थल को देखने से न चुके हमें आशा है कि लावा की यात्रा पर आपका समय शांदार रहेगा इसी तरह और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें